हेलो फ्रेंड्स, मैं akanksha G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए टॉप ट्वेंटी करेंट अफेयर्स लेके आई हूँ। आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ये उन सभी एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट करेंट अफेयर्स है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेंगे। आप किसी भी एग्ज़ाम की अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। साथ ही साथ मेरे चैनल पे बहुत सारे कोर्सेज चल रहे हैं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो मैं मेंस की आंसर फ्रेमिंग आपको लिए कोर्स बनाया हुआ है, जिसमें बहुत से क्वेश्चन आपके लिए डाल चुकी हूँ, तो आप उसकी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। ये कुछ क्वेश्चंस मैंने आपके एग्जाम्पल के लिए दे दिए थे कि हम इन क्वेश्चंस को पढ़ेंगे और इस टाइप के और भी क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट, वो हम आगे देखते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, मधुमक्खी पालन विकास समिति का अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया है? मधुमक्खी पालन विकास समिति का अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया है? तो वो नियुक्त किया गया है प्रोफेसर विवेक देबराय को। किसको किया गया है? विवेक देवराय को। मधुमक्खी पालन विकास समिति का अध्यक्ष विवेक देवराय को नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने यूरोपीय संघ से खाद्य आयात पर प्रतिबंध लगा दिया? यूरोपीय संघ से खाद्य आयात पर प्रतिबंध, मतलब खाद्य खरीदने पर प्रतिबंध लगा दिया है किसने? रूस ने लगा दिया है। अब वह उस यूरोपीय संघ से खाद नहीं खरीदेगा। गरुड़ सिक्स का जो आयोजन हुआ कहाँ हुआ? गरुड़ सिक्स जो है भारत और फ्रांस के बीच होने वाला एक युद्ध अभ्यास है और गरुड़ सिक्स का आयोजन हुआ था मोंटे डे मार्सन। ये कहाँ पे है मोंटे डे मार्सन? फ्रांस में है। तो भारत और फ्रांस के बीच का ये सेना अभ्यास है, तो या तो भारत में होगा या फ्रांस में होगा। तो जो गरुड़ सिक्स था वो कहाँ पे हुआ इस बार? फ्रांस में हुआ। जो फिफ्थ था वो भारत में हुआ था। नेक्स्ट है, सऊदी अरब ने भारत के हज कोटे में कितनी वृद्धि कर दी? सऊदी अरब ने भारत के हज कोटे में कितनी वृद्धि कर दी? तो तीस हज़ार रुपये की की। सऊदी अरब ने भारत के हज कोटे में कितने की वृद्धि की? तीस हज़ार रुपये की वृद्धि की। नेक्स्ट है, किस देश ने पहली लौह अयस्क भंडार की खोज हुई? किस देश में पहले लौह अयस्क भंडार की खोज हुई? तो ये हुई है बांग्लादेश में। किस देश में हुई है? बांग्लादेश में हुई है। नेक्स्ट है, अवेयर एक वैश्विक अभियान आरंभ किया गया है हाल ही में, तो किस संस्था ने आरंभ किया है? तो वो W H O World Health Organization विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किया। नेक्स्ट है, फिलिस्तीन द्वारा किसे स्टार ऑफ यरूशलेम सम्मान से सम्मानित किया गया? तो फिलिस्तीन द्वारा किसे सम्मानित किया गया? तो शेख मोहम्मद मुनीर अंसारी को किया गया। फिलिस्तीन द्वारा किसे स्टार ऑफ यरूशलेम सम्मान से सम्मानित किया? शेख मोहम्मद मुनीर अंसारी को सम्मानित किया। नेक्स्ट है, स्वस्थ राज्य प्रगतिशील भारत रिपोर्ट किस संस्था द्वारा जारी हुई? नीति आयोग द्वारा जारी हुई। स्वस्थ राज्य प्रगतिशील भारत रिपोर्ट किस संस्था द्वारा जारी हुई? नीति आयोग द्वारा जारी हुई। नेक्स्ट है, बाढ़ खतरा एटलस जारी करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? ऐसा राज्य जिसने बाढ़ खतरा एटलस जारी किया है तो वो राज्य कौन सा है? तो वो राज्य है उड़ीसा। मेरा जीवन मेरा मिशन किसकी आत्मकथा है? मेरा जीवन मेरा मिशन किसने लिखी है? तो ये है बाबा रामदेव की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलेश्वरम सिंचाई परियोजना किस नदी में स्थापित की जा रही है? कोलेश्वरम सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थापित की जा रही है? तो गोदावरी नदी पर स्थापित की जा रही है। कोलेश्वरम सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थापित हो रही है? गोदावरी नदी पर हो रही है। नेक्स्ट है, पाकिस्तान के बालाकोट में भारतीय वायुसेना द्वारा किए एयर स्ट्राइक का क्यूट नाम क्या है? तो पाकिस्तान के बालाकोट में भारतीय वायुसेना द्वारा जो एयर स्ट्राइक किया उसका नाम है ऑपरेशन बंदर। नेक्स्ट है, तीसरा एशियाई नेतृत्व शिखर सम्मेलन 2019 को कहाँ पे हुआ? तो तीसरा एशियाई नेतृत्व शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन थिम्पू में हुआ। मुख्यमंत्री युवा संबल योजना किस राज्य ने आरंभ की? तो राजस्थान में आरंभ हुई। नेक्स्ट है, किस देश में पहली लौह अयस्क भंडार की खोज हुई? तो बांग्लादेश में हुई। शायद मैं ये करा चुकी हूँ। मुख्यमंत्री युवा सवाल योजना किस राज्य ने स्टार्ट की? राजस्थान ने की। और तीसरा एशियाई नेतृत्व शिखर सम्मेलन 2019 को कहाँ हुआ? तो ये थिम्पू में हुआ। सो फ्रेंड्स, ये थे आज के क्वेश्चंस। ऐसे ही और क्वेश्चंस के लिए आप मुझे फॉलो करते रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हुआ लगा तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिएगा। Okay friends, thank you.